नमस्कार आप देख रहे हैं फिलोसोफिकल वर्ल्ड और मैं हूँ आपका होस्ट और दोस्त राजरठोर दोस्तों आज के वीडियो ब्लोग में हम आपको ले चलते हैं जौतपूर की जे नाराइन व्यास यूनवर्ट सिटी के सपर पर तो चलिए सुरू करते हैं सो गाइज यह है जैन्यू ओल्ड केंपस का एंटर्स गेट और यह है सबसे पहली फैकल्टी कोमर्स फैकल्टी तो चलिए चलते हैं कोमर्स फैकल्टी में यह है Commerce faculty की building और यह है anti-regging notice और यह है वो building जहां लगती है Commerce के students की classes और यह है Commerce student के लिए inquiry window So guys that's all इतना ही कुछ है यहां दिखाने के लिए तो चलिए आपको ले चलता हूँ Law faculty की तरफ तो दोस्तों यहां से सुरू होती है चैनियो की faculty of law चैनियो की faculty of law मेरे दिल के बहुत करीब है क्योंकि मैंने यहीं से five year law की degree ली थी तो चलिए देखते हैं पूरी faculty यह जो building है वो किसी टाइम में faculty of arts की building हुआ करती थी लेकिन अब faculty of arts यहां नहीं है अब faculty of arts को यहां से shift करके चैनियो के new campus में shift कर दिया गया है अब यहां सिर्फ faculty of law और faculty of evening studies और faculty of commerce है अब यह पूरी building faculty of law की है आपको जो यह ठीक सामने hall दिखाई दे रहा है यह SM के hall है जा usually exam conduct होते है और यह है SM के hall के सामने वाली building जब arts faculty यहां हुआ करती थी तब यह department fine arts department हुआ करता था यानि ललित कला department अब इसको भी shift कर दिया है अब यहां से हम सीधा चलते हैं faculty of law की तरब और यह है प्यव जहां से student पानी पीते हैं और पास में है दक्षणी मुखी बाला जी का मंदिर कि अब आप तो फाइनली वी यह एट faculty of law यानि विदी संकाई आप सो हीर इस ओफिस ओप फेकल्टी ओप लो इस्टूडेंट हेल्प ओपीस जहां इस्टूडेंट की हेल्प करने के लिए department बने हुए हैं जहां आप कागज वगेरा या डोक्यूमेंट वगेरा सब्मिट करते हैं इसी विंडो में लल्बी और भी ये लल्बी फाइव ये लो के और ये आगे वाला ओपीस है डीन ओपीस और ये है हमारा गार्डन फेकल्टी ओप लोका गार्डन जहां हम बेट के खूब मस्ति गया करते थे तो ये चलते हैं अब लाइब्रेरि में ये बहुत एरली मॉर्निंग है सो लाइब्रेरी पूरी तरह से खुली नहीं है लेकिन जितनी भी खुली है मैं चलो आपको दिखा देता हूँ यहां से हमें एंटर करते हैं लाइप्रेरी में और यह पर बैट के हम पड़ाई क्या करते अर यह थी हमारी लाइब्रेरी ऑफिसा यह करे इस लória लाइबरेरी में अंदर से आपको नहीं दिखा सकता canon और ये देखे गैलरी के ठीक सामने बाहर वाला न जा रहा SM के होल दिख रहा आपको सामने और ये है क्लासेज की गैलरी So guys ये तो थी हमारी क्लासेज जहां हमने पूरे 5 साल बेट कर पढ़ाई और मस्ती सब कुछ किया और ये है यहां पर हमारी पुरानी लाइबरेरी जो LLB के स्टुडेंट हैं वो यहां से बुक्स लेते हैं और 5 ये लोग के हैं वो वहां से लेते हैं ये है प्लेग्राउंट और यहां कस्ट एक्षन का काम चल रहा है तो ज़्यादा मैं यहां आपको नहीं दिखा सकता और ये SMK होल के सामने वाली बिल्डिंग So guys that's all ये थी हमारी faculty of law और I hope आपको वीडियो देख कर काफी मज़ा आया होगा और आप यहां के नए स्टुडेंट हैं या नए एड्मिशन लेने जा रहे हैं तो I hope ये वीडियो आपके लिए helpful होगा हर चीज से आप familiar हो जाएंगे So guys चलिए देखते हैं faculty of evening studies को और faculty of evening studies का यहां सिर्फ office है और यहां classes आपको देखने को नहीं मिलेगी क्योंकि classes जो है वो b.com faculty में लगती है Guys faculty of evening studies में ज़्यादा कुछ देखने को है नहीं यहां सिर्फ आप देख सकते हैं faculty of evening studies का office जहां आप document सब्मिट करवाते हैं In case आपको document सब्मिट करवाना है तो यहां करवाते हैं इस window पर So guys यह तो था जेन्यू का पूरा old campus और अगर आप यहां के exit student रहे होंगे तो आप जेन्यू को जरूर मिस कर रहे होंगे अगर आप मिस करते हैं तो please हमें comment में जरूर बताएगा और अगर आप नए student है जेन्यू में admission लेने की सोच रहे हैं तो I hope यह वीडियो आपके लिए काफी helpful होगा I hope आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो please hit like और नए है चैनल पर तो चैनल को subscribe करके bell icon को दबाना बिलकुल न भूले So I hope वीडियो आपको पसंद आया होगा Thank you so much for watching